चलिए वीडियो शुरू करने से पहले हम एक अच्छी बात सीख लेते हैं। कड़वी है लेकिन हकीकत भी है। लिखा गया है, चैन से जीने के लिए चार रोटी दो कपड़े काफी हैं, पर बेचैनी से जीने के लिए चार गाड़ी दो बंगले भी कम है। बात सही है। लोग सोचते हैं अगर मेरा पास संपत्ति बहुत ज़्यादा रहेगा तो मेरा ज़िंदगी एकदम ऐशआराम से बीतेगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। जितना आपके पास संपत्ति बढ़ते जाता है, आपके पास बंगला, गाड़ी और कुछ जितना बढ़ेगा उतना ज़्यादा बेचैनी भी बढ़ेगी। अच्छा से ज़िंदगी जीने के लिए सही बात है, रोटी, कपड़ा, मकान, ये तीन चीज़ अगर रह गया तो फिर आप अपना ज़िंदगी जी सकते हैं। बाकी बात अगर टेंशन लेना है तो फिर आप इधर उधर करते रहें, तो टेंशन लेने के लिए तैयार रहें। अगर विकास चाहते हैं तो टेंशन भी लेना पड़ता है। ओके, चलिए आज का टॉपिक है मैथमेटिक्स का, बहुत ही प्यारा सा टॉपिक है जिसका नाम क्या है, प्रतिशत, percentage. बहुत ही कॉमन टॉपिक है यह मैथमेटिक्स का, जो अन्य चैप्टर में भी प्रयोग किया जाता है। जैसे कि यदि आप लाभ हानि पढ़ेंगे, डिस्काउंट पढ़ेंगे, या फिर साधारण ब्याज पढ़ेंगे, चक्रवृद्धि ब्याज पढ़ेंगे, या फिर और कुछ कुछ चैप्टर में इस प्रतिशत का बहुत प्रयोग होता है। यदि आप इसका कंसेप्ट पूरा अच्छा तरीका से नहीं जानते हैं तो फिर आपको उन चैप्टर में भी दिक्कत होगा। इसीलिए इस वीडियो में आप अंत तक बने रहें, ये गारंटी है कि आपको समझ में प्रतिशत के विषय में बेसिक से आ जाएगा। ओके, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको पूरा कंसेप्ट बताने वाले हैं और कंसेप्ट के साथ साथ क्वेश्चन को भी सॉल्व कराने वाले हैं। लगभग आठ दस क्वेश्चन लेकर आए हैं जो हर क्वेश्चन अपने आप में अलग है, यूनिक है। ओके, और हर क्वेश्चन से हमको नया नया बात सीखना है। और अगर इस वीडियो को देख लेते हैं तो बहुत सारा चीज़ आपको समझ में आ जाएगा। हालांकि हम एक ही वीडियो में पूरा प्रतिशत को खत्म नहीं करेंगे, एक और वीडियो लाएंगे जिसमें टफ टफ क्वेश्चन कराया जाएगा। इस वीडियो में कंसेप्चुअल क्वेश्चन कराया जा रहा है जिसको आपको देखना जरूरी है। अगर इस वीडियो को आप सही से नहीं देखिएगा, नहीं समझेंगे, तो फिर अगला वीडियो जो अपलोड होने वाला है उसमें दिक्कत हो सकती है। ओके, तो देखिए प्रतिशत, प्यारा सा टॉपिक का नाम क्या है, percentage यानी प्रतिशत। हम लोग हिंदी में प्रायः बोलते हैं क्या चीज, यहाँ पर प्रतिशतता लिखा हुआ है, percentage का हिंदी होता है प्रतिशतता अगर हम लोग शुद्ध रूप से देखें तो, लेकिन हम लोग क्या बोलते हैं, प्रतिशत। देखिए प्रतिशत का मतलब हम लोग इसके वर्ड से ही समझ जाएंगे, इस शब्द से ही प्रतिशत का मतलब समझ जाएंगे कि क्या होता है। देखिए यहां पर दो पद है, एक है प्रति और दूसरा है सत। प्रति का मतलब होता है बटा या डिवाइडेड बाय। क्या होता है, बटा या डिवाइडेड बाय, जिसको इस साइन से द्वारा दर्शाया जाता है, माइनस नहीं है, बटा है। जैसे कि आप लिखते हैं पांच बटा छः लिखें तो ये क्या है, बटा है, वही चीज प्रति का मतलब होता है। ओके, बटा। अब सत जो है यहाँ पर एक्चुअली एक संस्कृत शब्द है जिसका मीनिंग होता है हंड्रेड। क्या होता है, हंड्रेड, सौ।
तो कुल मिलाकर के यही हुआ, प्रतिशत का मतलब क्या चीज? बटा सौ, यही ना बात है। प्रतिशत का मतलब क्या चीज होता है? डिवाइडेड बाय हंड्रेड। प्रति का मतलब बटा, शत का मतलब सौ, यानी बटा में सौ, ऊपर में जो भी राशि रहेगा उसको लिख देना है, या फिर इसको आप इस तरह से भी लिख सकते हैं, प्रतिशत का मतलब एक बटा सौ। ओके, क्लियर, समझ में आ जाएगा क्वेश्चन बताएंगे तो। एकदम जीरो लेवल का है, एकदम बेसिक बेसिक बात है। यदि ये सब आप नहीं जानेंगे तो फिर मजा नहीं आएगा किसी भी चीज को फील करने के लिए, महसूस करने के लिए, क्योंकि हम बार बार कहते हैं अगर आप पढ़ाई करते हैं तो वो चीज आपको महसूस होना चाहिए, तो फिर बहुत मजा आता है कि नहीं। देखिए प्रतिशत का साइन क्या होता है, इस तरह से रहता है, ये है प्रतिशत का साइन, percentage का साइन। ओके, तो जहां पर percentage आप देखेंगे वहां पर आप डिवाइडेड बाय सौ का प्रयोग कर सकते हैं, या फिर एक बटा सौ का प्रयोग कर सकते हैं। ओके, अब देखिए, अब कंसेप्ट जो है, मेन कंसेप्ट अब शुरू होता है। जैसे कि आपको यहां पर यह समझना है प्रतिशत, यहां पर सौ जो है, आप कहेंगे कि भाई यहां पर सौ ही क्यों लिया गया, प्रति हजार क्यों नहीं लिया गया, लिया गया, या फिर प्रति दस क्यों नहीं लिया गया, है कि नहीं। देखिए वैसा भी हो सकता है, लेकिन ये जो प्रतिशत है ये बहुत ही कॉमन हो चुका है, सब लोग जान रहे हैं और ये बहुत ही कॉमन चीज है। अगर हम प्रतिशत में किसी भी चीज को डिफाइन करते हैं तो लोग बहुत ही जल्दी समझ जाते हैं। हालांकि जिस चीज को हम लोग प्रतिशत में डिफाइन करते हैं उसको हम लोग प्रति हजार में भी डिफाइन कर सकते हैं। जैसे कि आप सुने होंगे कि शिशु दर का, शिशु मृत्यु दर का जो आंकड़ा है वो नौ सौ सैंतीस है, तो वो प्रति हजार में वो गिना जाता है। ओके, तो ऐसा बात नहीं है कि प्रतिशत ही होता है, प्रति हजार नहीं होता है, प्रति लाख नहीं होता है, प्रति मिलियन नहीं होता है, होता है, लेकिन ये कॉमन बन चुका है। प्रतिशत जो है वो कॉमन है, लगभग हर कोई जानता है, है कि नहीं। जैसे आप सुने होंगे कोरोना के चलते दो परसेंट लोगों की लगभग क्या हो जा रही है, मौत हो जा रही है। इसका मतलब क्या हुआ, दो प्रतिशत का मतलब क्या चीज हुआ, यानी सौ में से दो लोग मर रहे हैं, इसका मतलब यही होता है, है कि नहीं। तो प्रतिशत जो है बहुत लोग बहुत जल्दी समझ जाते हैं। देखिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। कोई भी राशि दिया गया है, सपोज कीजिए हम क्वेश्चन लिखते हैं, लिखा जाएगा क्वेश्चन में कि सौ का पंद्रह प्रतिशत क्या होगा या फिर निकालिए, इस तरह से क्वेश्चन रहेगा। कि इसको कैसे बनाइएगा, सौ का पंद्रह प्रतिशत निकालिए। तो देखिए ये जो सौ यहां पर लिखा गया है एक्चुअली यह एक राशि है। राशि का कहने का मतलब या तो संख्या ही होगा या तो फिर कोई किसी भी चीज का वजन होगा, केजी में होगा, मीटर में होगा, या फिर टेम्परेचर होगा, कुछ भी हो सकता है। तो इसको जो भी रहेगा राशि उसको सौ मान लेना है। जैसे कि यहाँ पर हम सिंपली सौ ही मानने हैं, लेकिन अगर पचास भी रहता है इस जगह पर तो उसको भी सौ मान करके ही चलना है, क्योंकि प्रतिशत का शाब्दिक अर्थ होता है प्रति सैकड़ा पर।
क्या चीज? प्रति सैकड़ा पर या प्रति सौ में। जैसे यहाँ डिवाइडेड बाय सौ लिखा गया है, इसका मतलब क्या चीज हुआ? प्रति सौ पर, प्रति सौ पर कितना? जैसे अभी यहाँ पर हम बताए थे कि कोरोना से दो प्रतिशत लोग मर रहे हैं, यानी प्रति सौ व्यक्ति पर दो आदमी मर रहे हैं, उसका मतलब ये हुआ। ओके, तो देखिए जितना भी रहेगा राशि वो अपने आप में क्या है, सौ परसेंट है। तो यहाँ पर सौ है तो ये सौ परसेंट है। अब इसका निकालना है आपको पंद्रह प्रतिशत, तो कैसे निकालेंगे? जैसे यहाँ पर सौ है तो सौ लिख दिए, का का मतलब क्या होता है, गुना पंद्रह प्रतिशत। अब इस प्रतिशत का जो साइन आप देख रहे हैं इसको यदि हटाएंगे तो हटा करके आप डिवाइडेड बाय सौ लगा दीजिए या फिर गुना में एक बटा सौ कर दीजिए, बात बराबर पड़ेगा। तो चलिए प्रतिशत को हम रिमूव कर दिए, हटा दिए, तो डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा। बस प्रतिशत को यदि आप हटा रहे हैं तो डिवाइडेड बाय सौ कर दीजिए, या फिर कोई संख्या में प्रतिशत लाना चाह रहे हैं तो सौ से गुना कर दीजिए और percentage लगा दीजिए। अभी क्लियर हो जाएगा, वैसा क्वेश्चन हम लेकर के आए हैं आपके सामने। ओके, अब देखिए ये वाला सौ, ये वाला सौ कट जाएगा, तो यहाँ सौ एकम सौ बचा, पंद्रह एकम कितना आ जाएगा, पंद्रह आ जाएगा। तो ये पंद्रह क्या आया, ये राशि आया, इस राशि का पंद्रह प्रतिशत पंद्रह आया। अगर मान के चलिए यहाँ पर सौ केजी था, अब सौ केजी का पंद्रह प्रतिशत निकालना है, तो सौ केजी का पंद्रह प्रतिशत क्या होगा, पंद्रह केजी होगा। ओके, कोई दिक्कत हो रहा है? नहीं। चलिए एक कंसेप्ट और आपको सीखना है, भूल रहे थे थोड़ा। ये कंसेप्ट ये है, अगर प्रतिशत में दिया हुआ है तो उसको भिन्न में कैसे बदलें। जैसे लिखा रहेगा पांच प्रतिशत, क्या लिखा रहेगा, पांच प्रतिशत। अब पांच प्रतिशत का मतलब क्या हुआ, पांच प्रतिशत का मतलब हुआ पांच बटा सौ, क्योंकि प्रतिशत हटाएंगे तो डिवाइडेड बाय सौ लगाना पड़ेगा, सिंपल सी बात है, है कि नहीं। अब इसको आप काटिए, पांच कम पांच, बीस पच्चीस सौ, कितना आया, एक बटा बीस आया। यानी ये जो percentage है वो किस में बदल गया, भिन्न में बदल गया, अंश और हर में बदल गया। ओके, कहीं कहीं पर लिखा रहेगा पच्चीस प्रतिशत। अब पच्चीस प्रतिशत को आपको बदलना है भिन्न में, तो भिन्न में बदलने के लिए सिंपल सी बात है, प्रतिशत को हटाना पड़ेगा। अब प्रतिशत को हटाने के लिए हमको सौ से डिवाइड करना पड़ता है, प्रतिशत का मतलब ही होता है डिवाइड बाय सौ, है कि नहीं। तो क्या हो जाएगा, पच्चीस डिवाइडेड बाय सौ, या फिर हम गुना में एक बटा सौ लिख सकते हैं, बात बराबर पड़ेगा। ओके, अब इसको काटिए, पच्चीस कम पच्चीस, पच्चीस चौक सौ, कितना आ गया, एक बटा चार आ गया। यानी पच्चीस प्रतिशत को यदि भिन्न में बदलेंगे तो एक बटा चार होगा। ओके, तो भिन्न में बदलना के, बदलने के लिए तो आप जान ही गए होंगे, है कि नहीं। कहीं पर लिखा रहेगा एक सौ बीस प्रतिशत, अब इसको बदलना है भिन्न में, तो बात सही है एकदम, जहां पर प्रतिशत रहेगा वहां पर बटा में सौ लिख देना है, तो एक सौ बीस डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा। इसको काटिए तो कितना आ गया, यहाँ पर छः, यहाँ पर हो जाएगा पाँच दूना दस, तो छः बटा पाँच हो गया, भिन्न में बदल गया, है कि नहीं, छः बटा पाँच है यहाँ पर।
ये चीज आप समझ गए। या फिर कभी-कभी ये भी होता है भिन्न में, भिन्न में दिया गया है कोई चीज, यानी भिन्न को आपको बदलना है percentage में, तो कैसे बदलेंगे, वो भी बहुत ही इजी है। वो भी क्या है, बहुत ही इजी है। इस कंसेप्ट को एकदम सीख लें, बहुत ही जरूरी चीज है। कोई भी चीज अगर भिन्न में दिया गया है तो उसको percentage में कैसे बदलेंगे। जैसे भिन्न में क्या दिया गया है, वहां पर एक बटा बीस दिया गया है, अगर percentage में बदलेंगे तो पांच प्रतिशत आना चाहिए, बिल्कुल आएगा। देखिए आप कीजिए क्या, प्रतिशत का मतलब क्या चाहिए होता है, बटा में सौ, बटा में सौ। तो हम करेंगे क्या, सौ से गुना कर देंगे और सौ से डिवाइड कर देंगे, कोई फर्क पड़ेगा? एक बटा बीस में कोई फर्क पड़ेगा जब हम सौ से गुना और सौ से डिवाइड करेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसलिए हम ऐसा कर दिए। अब इसको क्या करेंगे, एक बटा बीस है तो एक बटा बीस लिखेंगे इंटू, अब यहां पर जो सौ है, क्या है, सौ लिख दिए। अब ये जो डिवाइडेड बाय सौ है उसको हम प्रतिशत में बदल देंगे। बात समझ में आ रही है? क्या किए, ये जो डिवाइडेड बाय हंड्रेड है उसको किस फॉर्म में बदल दिए, प्रतिशत के साइन में बदल दिए। अब ऊपर वाला जो सौ है बचा रह जाएगा। अब काटिए, बीस से कम बीस, बीस पच्चीस सौ, तो कितना आया, पांच प्रतिशत आया कि नहीं आया, आया। तो सिंपल सी फंडा है, कुल मिलाकर हम क्या किए, जो भी भिन्न था उसको सौ प्रतिशत से गुना कर दिए तो वो चीज प्रतिशत में बदल गया, है कि नहीं। यहां पर भी यदि आप एक बटा चार को प्रतिशत में बदलना चाहते हैं तो एक बटा चार को क्या कीजिएगा, आप सौ से गुना कीजिएगा। अब सौ से गुना कर रहे हैं तो यहां पर प्रतिशत का साइन देना पड़ेगा, क्योंकि प्रतिशत का मतलब क्या होता है, डिवाइडेड बाय सौ, यानी सौ बटा सौ, तो एक बटा चार वैल्यू जो है समान रहेगा। ऐसा नहीं कि आप एक बटा चार लिख दिए हैं, अब यहाँ प्रतिशत लगा दिए, तो ये प्रतिशत कहाँ से आया, उड़ के तो नहीं आएगा। तो प्रतिशत यहाँ पर आप लिखे हैं मतलब कि बटा में सौ लगा रहे हैं, तो बटा में जब सौ लगा रहे हैं तो ऊपर में भी तो सौ लिखना पड़ेगा, ताकि ये दोनों कैंसिल हो जाए और एक बटा का जो मान है, एक बटा चार का मान वो स्थिर रहे, है कि नहीं। इसीलिए सौ से गुना करके तब प्रतिशत लगाते हैं। ओके, खैर ये चीज क्लियर हो गया होगा। तब यहां पर अगर काटिएगा तो कितना हो जाएगा, चार कम चार, पच्चीस चौक सौ हो जाएगा, यानी पच्चीस परसेंट आया। ओके, तो भिन्न से प्रतिशत में बदलना या फिर प्रतिशत को भिन्न में बदलना आपको आ गया होगा। ओके, ये सब बेसिक बेसिक कंसेप्ट था, अगर ये सब आप जान गए तो कोई दिक्कत नहीं है। प्रतिशत का मतलब क्या चीज होता है, प्रति सौ पर, प्रति सैकड़ा। ओके, जो भी राशि दिया रहेगा उसको हमको सौ सपोज करना है। अगर भारत में जनसंख्या 130 करोड़ है, 130 करोड़ है, तो समझिए ये अपने आप में सौ प्रतिशत है, इसको हम मान लेंगे सौ प्रतिशत। हम लोग कहा करते हैं ना कि चौहत्तर प्रतिशत जो है शिक्षित हैं, तो यहाँ पर 130 करोड़ जनसंख्या था, तो यहाँ पर चौहत्तर प्रतिशत में ही सिमटा कैसे दे रहे हैं, क्योंकि जितना भी जनसंख्या था उसको हम मान लिए हैं सौ प्रतिशत, अब उसमें से चौहत्तर प्रतिशत शिक्षित हैं। हम आपको एग्जाम्पल देकर बता रहे हैं। ओके, चलिए ये सब यदि आपको क्लियर हो गया होगा तो क्वेश्चन बनाएंगे और क्वेश्चन में भी हम लोग नया नया चीज सीखेंगे। क्लियर? देखिए क्वेश्चन क्या है। पहला नंबर क्वेश्चन में लिखा गया है कि 500 का 20% ज्ञात कीजिए। सिंपल सी बात है, 500 का, 500 का 20% का का मतलब गुना 20% यानी 20 बटा सौ। सिंपल सी बात है। अब इसको काटिए, दो जीरो दो जीरो कट गया। अब यहाँ पर पाँच दूना कितना हो जाएगा, दस, कितना आ गया, एक सौ आ गया। तो एक सौ आंसर हो जाएगा। एक सौ कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर ए में है, है कि नहीं? यानी 500 का 20% कितना हो जाएगा, 100 हो जाएगा। या फिर इसी तरह का क्वेश्चन रहता कि 1800 का, 1800 का 110% कितना होगा, 1800 का 110% कितना होगा, तो इसको भी बना दीजिएगा। सिंपल सी बात है, 1800 गुना, अब यहाँ 110 लिख दीजिएगा, प्रतिशत का मतलब बटा में 100। अब इसको काटिए, डबल जीरो कट गया, डबल जीरो कट गया। अब 18 को गुना किससे, 110 से कर दीजिए तो 1800 का 110% निकल जाएगा। अब देखिए आप लोग सोच रहे होंगे, हम भी एक समय में सोचते थे कि प्रतिशत क्या 100 से ज्यादा होता है? बिल्कुल हो सकता है, 100 से ज्यादा बिल्कुल हो सकता है। जैसे यहां पर 110% है, 1800 का अगर हम 110% निकाल रहे हैं, ये गारंटी है कि जो भी संख्या आएगा वो 1800 से ज्यादा ही आएगा। क्लियर? ये भी आपको नोट करना है। जैसे आप कहेंगे कि भाई 110% या 120% या 500% ऐसा भी होता है का? होता है। जैसे कि हम एक एग्जांपल के थ्रू आपको समझाने का प्रयास करते हैं, ले लेते हैं पाँच बटा दो। अब ये भिन्न है, अब इसको यदि आपको प्रतिशत में बदलना है तो क्या करेंगे, 100 से गुना करेंगे। आप 100 से गुना कीजिए तो किस में चेंज हो जाएगा, प्रतिशत में चेंज हो जाएगा। हम आपको बताए हैं पहले। आप इसको काटिए, दो एक कम दो, पचास दूना क्या हो जाएगा 100, आप पाँच पचे पच्चीस, देखिए 250% हो गया। यानी पाँच बटा दो को जैसे ही आप प्रतिशत में बदलें तो कितना हो गया, 250% हो गया। तो ऐसा सोचना नहीं है कि प्रतिशत का मतलब 100 के अंदर ही सब काम होगा, 100 से बाहर भी हो सकता है। ओके, चलिए, तो मेरा मेन क्वेश्चन ये था, इसको बनाए, 100 आंसर आया, ऑप्शन जिसमें था उसको हम सेलेक्ट कर दिए। ओके, चलिए अब आगे चलते हैं। ये सेकंड नंबर क्वेश्चन है, लिखा गया है 30 किग्रा, 30 किग्रा मतलब कि 30 किलोग्राम, 30 किलोग्राम 120 किग्रा का कितने प्रतिशत है या फिर कितना प्रतिशत है। देखिए ये भी सिंपल सी बात है, 120 केजी जो है इसके सापेक्ष पूछा जा रहा है कि उसमें 30 केजी उसका कितना प्रतिशत होगा। देखिए क्या है यहां पर, एकदम ध्यान से 120 केजी है, अब उसका 30 किग्रा, अगर ऐसा कंडीशन रहता है तो हम क्या करते हैं, जो भी दिया गया है, जैसे 30 केजी दिया गया है तो 30 को लिखेंगे ऊपर, किसके सापेक्ष में बात किया जा रहा है, 120 किग्रा के सापेक्ष में, तो 120 लिखेंगे नीचे और 100 से कर देंगे गुना और प्रतिशत का साइन देंगे लगा, बदल जाएगा प्रतिशत में। नहीं समझ में आया, थोड़ा सा कठिन हो सकता है आपके लिए अगर आप प्रतिशत के विषय में कभी जिंदगी में भी नहीं पढ़े होंगे तो आप बोलेंगे क्या बात करते हैं, जिंदगी में तो कभी सुने जरूर हैं, पढ़े नहीं हैं, लेकिन थोड़ा मोड़ा जरूर पढ़े हैं। देखिए कुल मिलाकर के यही समझना है। देखिए यहाँ पर क्या बोला गया है, 30 किग्रा राशि है, ये सब क्या है राशि। हाँ एक चीज आपको एक और नोट करना है कि जो भी चीज दो यहाँ पर संख्या दिया गया है या दो राशि दिया गया है वो एक ही यूनिट में होना चाहिए, एक ही इकाई में होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पर 30 किग्रा है और यहाँ पर 120 किग्रा है, दोनों में क्या है, किग्रा किग्रा लगा हुआ है, किग्रा किग्रा यानी किलोग्राम किलोग्राम। ऐसा नहीं कि ये किग्रा में दिया गया था और ये ग्राम में दिया गया है, तो फिर बहुत बड़ा ब्लंडर हो जाएगा, फिर आपको ग्राम में ही चेंज करना पड़ेगा या फिर ग्राम को आप किग्रा में चेंज करके बनाइए। क्लियर? तो देखिए कुल मिलाकर हमको समझाना क्या है, 30 केजी जो है 20 केजी का कितना प्रतिशत है, मतलब कि 120 केजी का। तो जो भी दिया गया है जिसका हमको percentage निकालना है उसको ऊपर लिखेंगे, किसके सापेक्ष में निकाला जा रहा है तो 120 के सापेक्ष में, तो 120 नीचे लिखेंगे, गुना कर देंगे 100 से और percentage लगा देंगे, तो बदल जाएगा प्रतिशत में। आप करके देखिए, जीरो जीरो कट गया, फिर यहाँ काटिए, छः दूना हो जाएगा बारह, छः पच्चे तीस, दो एक कम दो, पाँच दूना दस, पाँच पच्चे कितना हो जाएगा पच्चीस प्रतिशत हो जाएगा। अब देखिए पच्चीस प्रतिशत कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर सी में है। क्लियर, समझ में आ रही है बात? तो इस तरह करके क्वेश्चन बनाना है, या फिर क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जा सकता है। यहाँ पर अठारह सौ रुपया का पाँच सौ रुपया कितना प्रतिशत होगा, कितना प्रतिशत होगा, यदि ऐसा सवाल पूछा गया है। ठीक है, देखिए एक्चुअली हर क्वेश्चन में हमको बहुत सारी चीजें समझना है, बहुत सारा कंसेप्ट को समझना है, ताकि यदि ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए तो उसको एकदम चुटकियों में बनाऊं, धुआं जैसा बनाऊं। ओके, देखिए इसी तरह एकदम क्वेश्चन है, सेम टू सेम समझना है आपको। लिखा क्या गया है, अठारह सौ रुपया का पांच सौ रुपया कितना प्रतिशत होगा। देखिए अठारह सौ रुपया जो है अपने आप में सौ प्रतिशत है, अब इसमें पांच सौ रुपया जो है वो कितना प्रतिशत होगा। तो सिंपल सी बात है, आपको करना क्या है ऐसा क्वेश्चन में, जो निकालना है जिसका प्रतिशत उसको ऊपर में लिखना है पाँच सौ ऊपर हो जाएगा। डिवाइडेड बाय किसके सापेक्ष में निकालना है, किसके रिस्पेक्ट में निकालना है, उसको ध्यान देना जरूरी है, किसके रिस्पेक्ट में निकाला जा रहा है। 1800 की, तो 1800 यहाँ पर लिखेंगे, गुना कर देंगे 100 से और percentage लगा देंगे। अब काटिए, डबल जीरो डबल जीरो कट गया, फिर यहाँ पर काटिए तो 9 आया, फिर यहाँ पर काटेंगे तो कितना हो जाएगा, 250 हो जाएगा। और अगर काटता है तो काटिए, पाँच दो सात नहीं कटता है, अब दो सौ पचास बटा नौ प्रतिशत आ जाएगा, है कि नहीं। तो इस तरह करके आप बना सकते हैं। ऐसा ही क्वेश्चन को अगर और दिया जाएगा आपको तो, है कि नहीं। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या है? थर्ड नंबर क्वेश्चन भाई लिखा गया है तीन बटा चार को प्रतिशत में बदलनी। अरे अरे अरे, ये तो बता चुके हैं आप लोग को, एकदम सिंपल सी बात है। तीन बटा चार को यदि आपको प्रतिशत में बदलना है तो सौ से गुना करके प्रतिशत लगा दीजिएगा, क्योंकि प्रतिशत का मतलब होता है डिवाइडेड बाय सौ, तो सौ से गुना कर दिए हैं और प्रतिशत का मतलब डिवाइड भी सौ से कर दिए हैं, मतलब एक थप्पड़ इधर भी मार दिए हैं, एक थप्पड़ इधर भी मार दिए हैं, मुंह जो है जैसा है वैसा ही रहेगा, है कि नहीं। एक थप्पड़ मारेंगे तो मुंह ऐसा ही घुमा रहेगा, है कि नहीं, इसीलिए दोनों तरफ से मार दिए हैं, मतलब ऊपर भी नीचे भी, बात बराबर हो गया। चलिए अब इसको काटिए तो चार कम चार, पच्चीस चौक सौ पच्चीस दिया कितना हो गया, पचहत्तर, पचहत्तर प्रतिशत answer, option number A correct. Clear, ये आप जान गए होंगे। अब देखिए आगे लिखा गया है तीस प्रतिशत को भिन्न में बदलिए। अब जो तीस प्रतिशत है उसको भिन्न में बदलना है तो कैसे बदलेंगे। अब यहाँ पर तीस प्रतिशत है भाई, अब इसको हम बताए थे प्रतिशत का मतलब होता है बटा में सौ, तो क्या हो जाएगा तीस डिवाइडेड बाय सौ। अब इसको काटिए, जीरो जीरो कट गया तो कितना आया तीन बटा दस। देखिए तीन बटा दस कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर सी में है, ऑप्शन नंबर सी सही हो गया। देखिए एकदम ये छोटा छोटा सवाल है, छोटा छोटा सवाल जिसको समझना जरूरी है, हम बार बार कह रहे हैं, ठीक है। अब देखिए अब ऐसा सवाल है भाई, अगर ऐसा और सवाल पूछा जाएगा दूसरा तरीका का तो नहीं बता बना सकते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं, मुझे उम्मीद है, विश्वास है आप सब पर। चलिए अब पांचवा नंबर क्वेश्चन में, पांचवा नंबर क्वेश्चन में क्या लिखा गया है, लिखा गया है आठ प्रतिशत को दशमलव में बदलिए। भिन्न में बदलने के लिए तो जानते ही हैं, यहां पर बोला गया है दशमलव में बदलिए, तो क्या दिक्कत है इसमें। आठ प्रतिशत है भाई, अब इसको सबसे पहले आप भिन्न में बदलिए तो आठ डिवाइडेड बाय सौ हो जाएगा। अब इसको काटिए तो यहाँ पर चार और यहाँ पर क्या आ जाएगा पचास, दो से काटेंगे तो दो चौके आठ, पचास दूनी सौ, फिर यहाँ पर दो दूना चार, फिर दो दूना चार, दो पच्चीस दस, यहाँ पच्चीस आएगा। अब दो बटा पच्चीस बचा, तो दो को आप क्या कीजिए पच्चीस से भाग दीजिए, तभी ना दशमलव में आएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको इस प्रतिशत को दशमलव में बदलने के लिए कहा जा रहा है। ओके, तो यहाँ पर जीरो पॉइंट लगाए तो यहाँ जीरो हो गया, फिर भी नहीं गया, तो यहाँ पर जीरो बैठाकर फिर एक जीरो बैठाएं, पच्चीस चौक सौ आठ बार में दो सौ आ जाएगा, कट गया तो कितना आया जीरो पॉइंट जीरो एट। कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर सी में है, तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ओके, देखिए यहाँ पर आपको इजी जो क्वेश्चन लग रहा होगा, लेकिन जो नेक्स्ट वीडियो आने वाला है उसमें थोड़ा टफ टफ क्वेश्चन मिलेगा। ओके, देखिए सिक्स नंबर क्वेश्चन में क्या लिखा गया? लिखा गया है किसी व्यक्ति की मासिक आय बारह हजार है। किसी व्यक्ति का मासिक आय यानी एक महीना में आय जो है वो बारह हजार रुपया है। यदि उसकी मासिक आय में पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि की जाती है तो उसकी नई मासिक आय ज्ञात कीजिए। होता है ना, अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो साल के बाद में इतना प्रतिशत बढ़ जाता है, ऐसा सुने होंगे कि सैलरी जो है प्रतिशत के हिसाब से बढ़ता है। तो यहाँ पर भी ऐसा क्वेश्चन दिया गया है कि किसी व्यक्ति का जो मासिक आय है वो बारह हजार रुपया है, यदि उसकी मासिक आय में पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि की जाती है तो फिर उसकी नई मासिक आय ज्ञात कीजिए। सिंपल सी सवाल है, समझना है। हम आपको एक चीज़ बताए थे, कोई भी यदि राशि दिया गया, जैसे कि यहाँ पर बारह हजार अगर दिया गया है तो बारह हजार रुपया जो है वो एक्चुअली अपने आप में सौ प्रतिशत है। क्या है? अपने आप में सौ प्रतिशत है। अब इस सौ प्रतिशत में पच्चीस प्रतिशत का और वृद्धि की जा रही है, मतलब कि अब हो जाएगा एक सौ पच्चीस प्रतिशत, यानी इसका एक सौ पच्चीस प्रतिशत। ये जो बारह हजार रुपया है ये तो अपने आप में सौ प्रतिशत तो है ही, लेकिन पच्चीस प्रतिशत जो है वृद्धि की जा रही है, मतलब सौ प्रतिशत प्लस में पच्चीस प्रतिशत हो जाएगा एक सौ पच्चीस प्रतिशत। किसका? इस बारह हजार रुपया का, यानी बारह हजार रुपया का आपको निकालना है एक सौ पच्चीस प्रतिशत, आपको आय निकालना है। तो यहाँ पर एक सौ पच्चीस डिवाइडेड बाय सौ हो जाएगा। जो यहाँ पर प्रतिशत लिखते हैं उसको हम डिवाइड किससे कर देंगे? सौ से कर देंगे। नहीं समझ में आ रहा होगा, एकदम अटपटा सा लगता होगा। अरे भाई यहाँ पर बारह हजार रुपया है, इसका मतलब क्या चीज हुआ? सौ प्रतिशत हुआ। कैसे हुआ? देखिए बारह हजार का मतलब होता है क्या? सौ प्रतिशत, मतलब कि सौ प्रतिशत इस तरह से हम लिख सकते हैं। प्रतिशत का मतलब क्या चीज होता है? डिवाइडेड बाय सौ, डिवाइडेड बाय सौ कट गया, अरे बारह हजार ही बचाना। तो यहां पर भी वही हाल किए हैं, जैसे कि नहीं समझ में आ रहा है, चलिए हम यहां पर लिख दिए बारह हजार का एक सौ पच्चीस प्रतिशत। अब क्या कीजिएगा आप, प्रतिशत को हटाइएगा जरूर, क्योंकि आपको आय निकालना है यानी रुपया में निकालना है, तो प्रतिशत हटाइएगा तब ना रुपया में क्लियरली आएगा। अब क्या करेंगे, प्रतिशत को हटाएंगे। जैसे ही प्रतिशत को हटाएंगे तो डिवाइडेड बाय सौ लगा देंगे, तो वही तो बात आया। बारह हजार का एक सौ पच्चीस प्रतिशत का मतलब बारह हजार गुने एक सौ पच्चीस बटा सौ, एक सौ पच्चीस को ऊपर रखना है, सौ नीचे रहेगा। चलिए इसको काटिए, डबल जीरो डबल जीरो कट गया। अब गुना कीजिए तो हो जाएगा, देखिए यहाँ पर एक सौ बीस है, गुना में एक सौ पच्चीस है, बारह पच्चीस कितना हो जाएगा, साठ के जीरो हाथ में छः, बारह दूना चौबीस, चौबीस और छः, तीस के जीरो हाथ में तीन, बारह एकम बारह, बारह तीन पंद्रह। अब एक जीरो यहाँ पर भी था, कितना आ गया, पंद्रह हजार आ गया। तो पंद्रह हजार कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर ए में है, पंद्रह हजार रुपया आएगा। ओके, यानी बारह हजार रुपया का अगर हम पच्चीस प्रतिशत वृद्धि कर देते हैं तो फिर कितना रुपया हो जाएगा, पंद्रह हजार रुपया हो जाएगा। क्लियर? अगर ऐसा सवाल पूछा जाएगा और तो नहीं बना पाइएगा, बिल्कुल बना देना है, एकदम बना देना है।
जितना प्रतिशत वृद्धि किया जाएगा उतना बढ़ा देना है, जैसे यहाँ पर सौ प्रतिशत अपने आप में होगा वो उतना जोड़ देना है, डिवाइडेड बाय सौ कर देना है, और जो दिया गया था जो बेस बेस था उससे गुना कर देना, आ जाएगा आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, लिखा गया है एक एलसीडी की कीमत अट्ठाईस हजार रुपया है। कितना है? अट्ठाईस हजार रुपया है। यदि दीपावली के अवसर पर एलसीडी की कीमत में बीस प्रतिशत की कमी हो जाती है तब एलसीडी का नया मूल्य ज्ञात कीजिए। जस्ट उस क्वेश्चन के उल्टा है, ये भी बन जाएगा। देखिए एलसीडी का कीमत कितना है? अट्ठाईस हजार रुपया है। कितना है? अट्ठाईस हजार रुपया। ये अपने आप में क्या है? सौ प्रतिशत है, अपने आप में सौ प्रतिशत है। अब बोला जा रहा है कि दीपावली के अवसर पर एलसीडी का जो कीमत है वो बीस प्रतिशत क्या कर दिया जाता है? कमी कर दिया जाता है। तो अगर बीस प्रतिशत कमी कर देंगे मतलब कि अस्सी प्रतिशत, अट्ठाईस हजार का एलसीडी था और उसका अस्सी प्रतिशत निकालना है, तो सिंपल सी क्या करेंगे, अट्ठाईस हजार लिखेंगे गुना में अस्सी प्रतिशत का मतलब क्या चीज़ हुआ, अस्सी डिवाइडेड बाय सौ। हम बता चुके हैं बार बार ये सब चीज़ें। डबल जीरो डबल जीरो कट गया, अब गुना कीजिए, आठ ही आठ ही चौंसठ के चार, हाथ में छः, आठ दूना सोलह, छः बाईस। अब एक जीरो एक जीरो दो जीरो बैठ जाएगा तो बाईस हज़ार चार सौ आया। अब देखिए बाईस हज़ार चार सौ कहाँ पर है, कहाँ पर है, यहाँ पर है, ऑप्शन नंबर बी में है। ओके, तो यहाँ पर भी बन गया। एक्चुअली हमको चमकता है, उधर से लाइट जल रही तो चमकता है, इसीलिए ऐसे ऐसे हमको बार बार देखना पड़ता है, नहीं तो फिर इतना आँख जरूर स्ट्रोंग है कि हम देख सकते हैं, लेकिन चमकता है तो दिखेगा नहीं, है कि नहीं, इसीलिए देखना पड़ता है ऐसे ऐसे करके। चलिए खैर कोई दिक्कत नहीं, बाईस हज़ार चार सौ आया आंसर लगा दिए। अब चलते हैं अगला क्वेश्चन में। लिखा गया है नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या लिखा गया है, यदि राम की आय, यदि राम की आय श्याम की आय से 25% अधिक है, राम का जो आय है, राम का जो आय है वो श्याम की आय से 25% अधिक है। अब यहाँ एक श्याम है, मान के चलिए श्याम की आय है यदि 100% तो राम का आय कितना है 125%, इसका मतलब यही हुआ। तो श्याम की आय, तो श्याम की आय राम की आय से कितने प्रतिशत कम है। यदि आप ऐसी क्वेश्चन देखते हैं तो इसको दूसरा तरीका से बनाया जाता है। जैसे बोला गया है राम की आय श्याम की आय से 25% अधिक है, तो श्याम की आय राम की आय से कितने प्रतिशत कम है, कम निकालने के लिए कहा जा रहा है। तो आप कीजिए कि क्या, ये जो बेस बेसिक जो यहाँ पर जो चीज दिया गया है 25%, आपको 25 को ऊपर लिखना है, डिवाइडेड बाय यहाँ पर कर देना है 100 प्लस 25 और इंटू में कर देना है 100 से गुना और लगा देना है प्रतिशत, तो निकल जाएगा कि भाई अगला आदमी से पिछला आदमी का कितना प्रतिशत कम है, आय हो या कुछ भी हो। जैसे कि यहाँ पर क्या बोला गया था, राम का आय जो था श्याम की आय से 25% अधिक था।
राम का क्या था? 25 प्रतिशत अधिक था। तो यहाँ पर राम की आय से कितने प्रतिशत कम है? किसका? श्याम का। तो इसको निकालने के लिए 25 को ऊपर लिखेंगे 100 प्लस 25 लिख देंगे, क्योंकि कोई भी संख्या को अगर कम करना है तो नीचे से हमको और ऐड करना पड़ता है। देखिए ये जो यहाँ पर 100 देख रहे हैं, हम एक और क्वेश्चन बनाएंगे, वहां पर भी 100 लिखेंगे, वहां पर जो बेस से percentage दिया रहेगा उसको ऊपर लिखेंगे, लेकिन वहां पर माइनस करेंगे, क्योंकि वहां पर बोला जाएगा कितने प्रतिशत अधिक है। जहां पर अधिक का बात किया जा रहा है तो यहाँ पर माइनस लगाना है, और कम का बात किया जा रहा है तो यहाँ पर प्लस कर देना है, ताकि हम डिवाइड करेंगे ज़्यादा से तो संख्या कम आएगा। सिंपल सी बात है। अब इसको आगे सॉल्व कीजिए तो आ जाएगा 25 डिवाइडेड बाय हो जाएगा 100 प्लस 125 हो जाएगा, इंटू में हो जाएगा 100, और किस में आएगा ये percentage में आएगा। अब काटिए 25 से कम 25, 25 पच्चीस 125, 5 से कम 5, 20 पच्चीस 100, तो कितना आ गया 20 प्रतिशत आ गया। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। देखिए अब अगला सवाल बीस प्रतिशत का ऑप्शन नंबर ए में है। अगला सवाल देखिए उसमें क्लियर हो जाएगा। देखिए क्या लिखा गया है, यदि किसी परीक्षा में प्रियंका के अंक वैशाली के अंकों से 20 प्रतिशत कम है तो वैशाली के अंक प्रियंका के अंक से कितने प्रतिशत अधिक है। अगर अधिक का बात की जाएगा तो हम क्या बोले थे, माइनस कर देना है। जैसे 20 प्रतिशत है, 20 को ऊपर लिखना है, डिवाइडेड बाय 100 माइनस क्या कर देना है, 20 कर देना है, इंटू में ये तो 100 लगाना ही पड़ेगा, 100 प्रतिशत, 100 प्रतिशत लगा रहे हैं, बात बराबर है, एक थप्पड़ इधर से मार रहे हैं, एक थप्पड़ इधर से मार रहे हैं, बात बराबर पड़ रहा है, क्योंकि प्रतिशत का मतलब डिवाइडेड बाय 100, ऊपर में 100 है कट जाएगा, तो कुल मिला करके यही बचेगा। यही चीज़ को आपको ध्यान में रखना है कि जो प्रतिशत दिया गया उसको लिखेंगे और 100 में से माइनस करना है कि प्लस करना है, ये डिपेंड करेगा कि ये क्वेश्चन में को पूछा क्या गया, प्रतिशत कितने प्रतिशत अधिक है। अगर पूछा जाएगा तो यहाँ पर माइनस कर देंगे ताकि यहाँ पर संख्या छोटा आवे और छोटा संख्या से डिवाइड करें तो फिर रिजल्ट जो है मेरा बड़ा आवे, क्योंकि वहाँ पर अधिक पूछा गया। ओके, अब देखिए क्या हो जाएगा, 20 डिवाइडेड बाय हो जाएगा, 100 में से 20 जाएगा तो 80 इंटू में हो जाएगा 100। अब इसको काटिए, एक जीरो एक जीरो कट गया, ये प्रतिशत में आएगा, फिर आ जाएगा चार दूना आठ और यहाँ पर क्या हो जाएगा चार पच्चे बीस, फिर दो एक कम दो और दो पच्चे दस, पाँच पच्चे कितना आ गया पच्चीस, पच्चीस प्रतिशत। पच्चीस प्रतिशत कहाँ है, ऑप्शन नंबर बी में है। तो इस तरह से हम इस वीडियो में, हाँ लगता है नौ ही क्वेश्चन है, तो इस वीडियो में हम नौ क्वेश्चन को ट्रायल के माध्यम से आपको प्रतिशत को समझाने का प्रयास किए हैं। आपको बहुत हद तक समझ में आ गया होगा। हालांकि जो अगला वीडियो आने वाला है, अगर आपको क्वेश्चन को सही ढंग से समझना है, पूरा एकदम कंपटीशन का तैयारी करना है, तो जो अगला वीडियो आने वाला है उसको आप जरूर देखिएगा, क्योंकि यदि आप इस वीडियो को देख लिए हैं तो बेसिक बेसिक बातें आपको समझ में आ गया है, क्योंकि हर क्वेश्चन में मैंने कुछ कुछ चीज़ें डिफाइन किया है जो आपके लिए ज़रूरी था, महसूस के लिए, फीलिंग्स के लिए। ओके, और नेक्स्ट वीडियो जो भी आएगा डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप देख लीजिएगा या फिर चैनल में विजिट करके देख लीजिएगा। ओके, तो चलिए आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, अब मिलेंगे अगला वीडियो में। धन्यवाद।